दोस्तो लेटेस निउस और लेटेस अब्डेट्स के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूले और साथी साथ इस बेल आइकोन को भी क्लिक कर दीजिए अदालत ने लालू यादो को दी सारे तीन साल की सजा इससे जुरी खबरों के बाड़े में जानने के लिए स्टोडियों को पूड़ा देखे चारा कोटाले के मामले में CBA की विशेश अधालत में आरजेटी सुप्रीमों और बिहार के पूर्यों मुख्य मंते लालू प्रसाथ यादों को सारे तीन साल की सजा सुनाई है इसके लोग कोट ने लालू पर पांच लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है बड़ी बात ये है कि लालू समित सभी दोस्यों को जमानत नहीं मिलेगी इसके लिए उन्हें उच्छ अतालत में जाना होगा देवर कोशागर से अव्यत तरीके से 90 लाख रुपए निकालने के मामले में ये बड़ा फैसला आया है वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जलिया लालू समित सभी सूला दोस्यों ने राची के बिर्साम गुंड़ा जेल में एक साथ बैटकर जैस का फैसला सुना मामें दोशी थाराये गए फूल चिन्डर महिस प्रशाद, बी जूलियस, राजा राम, राजेस प्रसाद, सुनिल कुमार, सुधिर कुमार और सुसिल कुमार को भी सारे तीन साली सजा सुनाई गई है गरता लब है कि पिछले साल 24 सिसंबर को सीवेई जेज ने 1990 से 1994 के बीच डेवगर के सरकारी कोश्रागर में 90 लाक रुपए के अव्वैक निकासी के मामले में लालू पसाद यातर समिट 16 लोगों को दोसी करार दिया था सजाका फैसलद 3 जनूरी को ही आना था पर तारिक एक-एक दिन कर ठलटी जा रही थी सुनवाई के दौरान सीवेई के वकील ने डोस्यों को जयादा से जयादा सजा देने की मांग की थी जपिल लालू के वकिल ने लालू का खराब स्वास्टे का हवाला देते हुए कम से कम सजा देने की अपिल की थी पिछले तीन दिन से कोर्ट में सुनवाई के दौरान लालू और जज के भी बाचित के कई प्रसंग सामने आए है सिबे की विशे educated के जज परसिंग ने कहा कि लालू के लोगों की ओर से उनके पास काफी सारे phone calls आये है जज ने कहा कि मेरे पास कई लोगोंे सिफारी से की है लेकिन चिन्टा करने की कोई ज्रत नहीं है मैं क्यों कानून का है पालन करूँगा तो दोस्तो इस न्यूस के बाड़े में आप अपनी राय हमें नीचे देगे कम्बेंट्स के दोड़ा बता सकते और हमारे वीडियोस को लाइक सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले आगे और भी खब्रोकली बने रही हमारे न्यूस सुत्र चर्ण सा धन्यवाद